हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे एक कप गेहूं के आटे से बहुत ही टेस्टी नाश्ता। अगर आप मेहमानों को भी खिलाएंगे तो मेहमान भी पूछेंगे कि आपने ये नाश्ता कैसे बनाया। तो चलिए फटाफट से शुरू कर लेते हैं। तो एक बाउल ले लेंगे और बाउल में हम डाल लेंगे एक कप गेहूं का आटा। उसके बाद हम इसमें दो चम्मच सूजी डाल लेंगे, तो बारीक वाली सूजी है ये। उसके बाद आधी चम्मच हम जीरा डाल लेंगे, छोटा चम्मच है, और आधी चम्मच ही हम अजवाइन डाल लेंगे। अजवाइन से बहुत अच्छा टेस्ट आता है और पा, पाचन होने में भी अच्छा रहता है अजवाइन से। उसके बाद आधी चम्मच हम कलौंजी डाल लेंगे और एक चम्मच हम तिल डाल लेंगे। आपके पास जो भी तिल हो, सफ़ेद हो या काले हो, कोई से भी तिल डाल सकते हैं, नहीं हो तो स्किप कर दीजिएगा। उसके बाद दो हरी मिर्ची बारीक काट के डाल देंगे और एक टुकड़ा अदरक का हमने ग्रेट कर लिया था वो डाल देंगे। अगर आप लहसुन भी खाते हो तो आप लहसुन भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा हम चिली फ्लेक्स डाल लेंगे, आधी चम्मच से भी कम ही है। उसके बाद हम डालेंगे आधी चम्मच से भी कम हल्दी डाल लेंगे, थोड़ा सा कलर अच्छा आ जाएगा हमारे नाश्ते का। और आधी चम्मच से भी थोड़ी कम है लाल मिर्ची पाउडर है, तो आप अगर बच्चों के लिए बना रहे हो तो हमने काफ़ी सारी मिर्ची डाली है, तो आप कम कर सकते हैं। थोड़ा सा गरम मसाला डाल लेंगे और एक चम्मच हम नमक डाल रहे हैं इसमें, छोटा ही चम्मच है ये, इसलिए एक चम्मच डाल रहे हैं, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। दो चम्मच हम दही डाल रहे हैं, दही को हमने अच्छे से फेंट लिया था, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आ जाएगा हमारे नाश्ते में। अगर दही ना हो तो आप नींबू या अमचूर पाउडर या चाट मसाला आप डाल सकते हैं। उसके बाद थोड़ा सा धनिया की पत्तियां डाल लेंगे बारीक कट करके और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ऐसे चम्मच से ही हम इसे मिक्स करेंगे। तो ऐसे मसलते हुए जो भी गुठलियाँ भी होंगी तो वो भी ख़त्म हो जाएंगी। तो अच्छे से मिक्स करते हुए और थोड़ा-थोड़ा पानी, जिसमें हमने दही लिया था उसी में हमने पानी लिया था, तो थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि कोई भी गुठली ना हो। तो एक साथ पानी डालेंगे तो गुठलियाँ रह जाएंगी इसमें, इसलिए हम थोड़ा-थोड़ा करके ही डाल रहे हैं। तो आप एक बार इस नाश्ते को ट्राई ज़रूर कीजिएगा। जैसे कि होली आ रही है तो आप होली पे भी इस तरीके से इस नाश्ते को बना सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लगता है। आप मेहमानों को भी खिलाएगा। तो ये आप देखिए, ये एकदम गाढ़ा सा घोल हमने तैयार कर दिया है। और आप चाहे तो इसे बेसन से भी बना सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आपने गेहूं के आटे से ही बनाना है, तो आप बेसन से इसे बनाइएगा। इसे 10 मिनट रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। सूजी भी है इसमें तो अच्छे से फूल जाएगी। उसके बाद तीन उबले हुए आलू हमने लिए हैं, तो आप चाहे तो कच्चे आलू से भी इसे बना सकते हैं, थोड़े पतले पतले काट के। तो इसको आलू को हमने आजकल नए आलू आ रहे हैं तो एकदम से छील जाते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होती है ऐसे भी आलू को छीलने में। तो ऐसे करके और इसे आलू को, तीनों आलू को हम छील लेते हैं। तो ये तीनों आलू हमने छील दिए हैं। उसके बाद क्या करेंगे, चाकू ले लेंगे और इसको ऐसे करके थोड़े मोटे ही पीस काटेंगे हम, क्योंकि हमने उबले हुए आलू हैं तो इन्हें कच्चे तो रहे, रहेंगे नहीं। तो इसलिए अगर कच्चे आलू से आप बना रहे हो तो फिर आप थोड़े पतले पतले काटिएगा। तो ऐसे करके ये आप देखिए कितने बढ़िया पीस निकल रहे हैं। तो ऐसे ही हम तीनों आलूओं को काट लेते हैं। तो ये तीनों आलू हमने कट कर लिए हैं। उसके बाद हमने जो बैटर बनाया था गेहूं के आटे का, उसे चेक कर लेते हैं। तो ये आप देखिए सूजी भी अच्छे से फूल गई होगी, क्योंकि 10 मिनट इसे रेस्ट पे हो गए हैं। उसके बाद इसे अच्छे से थोड़ा मिक्स कर लेंगे। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया है। उसके बाद हम एक एक पीस करके लेंगे और इसे अच्छे से कोटिंग कर लेंगे ऐसे करके। और ये आप देखिए तो इसे ऐसे करके हाथ से भी हम उठा सकते हैं, या फिर आप किसी कांटे से उठाइएगा, क्योंकि उसमें बैटर नहीं आएगा तो इसलिए हम कांटे से ही उठा रहे हैं। तो ये एक एक करके इसमें डाल देते हैं। तो जितने भी पैन में आएंगे उतने हम डाल लेते हैं। तो इतने ही पैन में आए हैं तो इतने ही हमने डाले हैं। उसके बाद क्या करेंगे, थोड़ी देर बनने के बाद फिर ही हम इसको पलटेंगे। तो हल्का हल्का कलर इसमें आने लग गया है। ये हमने सबसे लास्ट में डाला था इसलिए थोड़ा वैसा हो गया। तो ये आप देखिए हमने दो चार बार अच्छे से इसे उलट पलट कर लिया था। तो कितने करारे करारे पकोड़े बनके हमारे तैयार हो गए हैं। तो आप इस होली पे ज़रूर इन पकौड़ों को ज़रूर बनाइएगा। जो भी मेहमान आएंगे उन्हें ज़रूर खिलाइएगा, तो बहुत ही टेस्टी लगेंगे उनको। तो ये आप देखिए कितने करारे पकौड़े बनके तैयार हो गए हैं। तो अब इन्हें निकाल लेंगे थोड़ा-थोड़ा साइड में रोक के। तो ये हमने बना के तैयार कर दिए हैं। बाकी जितने हमारे पास बचे हुए हैं वो भी हम ऐसे ही बना लेंगे। तो ये आप देखिए कितना करारा है। तो अगर आपको ये नाश्ता थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और कमेंट में हमें ज़रूर बताना कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा। तो ये आप देखिए एकदम पनीर की तरह दिख रहा है अंदर से भी और एकदम करारा है बाहर से। तो आप इसे सॉस के साथ या फिर आपके पास कोई चटनी हो ग्रीन वाली तो उसके साथ खा सकते हैं। Thank you.